Hello guys, welcome back to the channel. जैसे कि आपको थंबनेल और टाइटल देख के पता ही चल गया होगा कि आज हम लोग किस चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं। आज हम लोग बात करने वाले हैं ग्राफिक कार्ड्स के ऊपर। तो जैसे कि आपको पता है थंबनेल में मैंने बताया हुआ है कि ग्राफिक कार्ड के प्राइसेस जो है आने वाले समय में कम हो सकते हैं। हालांकि अगर आपका क्वेश्चन होगा कि कब एम एस आर पी पे मिलने वाले, तो उसका आंसर तो मेरे पास नहीं है, या फिर कब एग्जैक्टली ये प्राइस डाउन होने वाला है ये भी मेरे पास आंसर नहीं है। पर डेफिनेटली अगर मार्केट में बहुत सारे ग्राफिक कार्ड रहेंगे या फिर चॉइसेस बहुत सारे रहेंगे, ऑल्सो डिमांड सप्लाई वाला तो आपको पता ही है, अगर डिमांड ज़्यादा है तो वो प्रोडक्ट की प्राइस भी बढ़ जाती है और फिर वो रेयर भी हो जाता है, मतलब स्टॉक्स कम रहते हैं, तो इसके वजह से सारा ये जो है साइकिल चलते रहता है। पर अगर आपके पास various model same price segment में रहेंगे, ऑलमोस्ट उन्नीस बीस का परफॉर्मेंस में डिफरेंस रहेगा, तो बायर्स के पास में बहुत सारे ऑप्शन रहते हैं, स्पेशली बजट कैटेगरी में। तो इसके वजह से एक ही कार्ड पे लोड नहीं आता है और फिर प्राइस बढ़ने का जो चांसेस है या स्टॉक आउट का जो चांसेस है वो पर्टिकुलर मॉडल का वो नहीं होता है। तो ये सारे चीज़ें हैं ग्राफिक कार्ड के प्राइजेस के रिलेटेड। तो आज के इस वीडियो में हम लोग यही बात करेंगे कि क्या रीजंस है। मैंने कुछ तीन चार रीजंस ढूंढ के निकाले हैं जिसके वजह से आपको ग्राफिक कार्ड जो है वो अच्छे प्राइस में, एग्रेसिव प्राइस में मिल सकते हैं। हालांकि अभी भी प्राइजेस जो है वो धीरे धीरे डाउन होना दिखने चालू हो गए, पर जैसे कि आपको पता है इंडियन रिटेलर्स जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा ग्रीडी बोल सकते हैं, तो इसकी वजह से प्राइजेस जो है इतना जल्दी करेक्ट नहीं हो रहे। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं, जानते हैं क्या क्या रीजन है उसके वजह से आपको ग्राफिक कार्ड जो है वो अच्छे प्राइस में मिल सकते हैं। तो जैसे कि आपको पता है आज हम लोग बात करने वाले हैं ग्राफिक कार्ड के प्राइजेस के रिलेटेड। तो आप में से बहुत सारे लोग जो है वो अभी pc build करने के लिए वेट कर रहे हैं, या फिर किसी किसी ने अभी एपीयू बिल्ड भी किया हुआ है। रिसेंटली मेरे को इंस्टाग्राम पे डीएम भी एक ने किया था, तो ऐसे मेरे को डीएम्स वगैरह आते हैं या फिर कमेंट में भी लोग पूछते रहते हैं कि मेरे पास सो एंड सो एपीयू है तो उसके साथ कौन सा ग्राफिक कार्ड लगाना चाहिए, या फिर ये भी क्वेश्चन आते हैं कि प्राइजेस कब कम होंगे, एमएसआरपी पे कब प्राइस आएंगे ग्राफिक कार्ड के वगैरह। तो आज के इस वीडियो में आपके बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर मिल सकता है, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना और ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना अगर आपका इसके बारे में और भी कुछ क्वेश्चन हो, क्वेरी हो, वो भी आप पूछ सकते हैं। तो चलिए सबसे पहला रीज़न जो है वो जान लेते हैं कि ग्राफिक कार्ड आपको क्यों सस्ते में मिल सकते हैं या एग्रेसिव या अच्छे प्राइस में मिल सकते हैं। सबसे पहला रीज़न ये है कि इंटेल जो है वो अपने नए GPUs लेके आने वाला है। जैसे कि आपको पता है फर्स्ट क्वार्टर में ही इंटेल के GPUs आने वाले थे, पर थोड़ा सा उन लोगों ने डिले कर दिया है। ड्राइवर वगैरह वो लोग अपडेट कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें स्टॉकिंग भी बैकएंड में उन लोग का चल रहा है कि स्टॉकिंग कैसे प्रॉपरली अवेलेबल किया जाए, क्योंकि ये आर्टिकल जो है वो रिसेंटली मेरे सामने आया है। ये आर्टिकल मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो, ये आर्टिकल आप देख सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है Intel plans to ship over four million discrete GPUs. Four million यानी कि फोर्टी लैक्स हो गए वो ये साल में ग्राफिक कार्ड जो है इंटेल आर्क सीरीज के वो लाने वाले। तो आपको पता ही है इंटेल के जो है ये नए ग्राफिक कार्ड रहने वाले हैं। हालांकि इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स जो है वो ऑलरेडी सीपीयूज में उनके आते थे, पर ये फर्स्ट टाइम इंटेल जो है वो डिस्क्रीट ग्राफिक कार्ड सेक्शन में उतर रहा है। तो डेफिनेटली वो एकदम हाई लेवल के कार्ड्स तो लाने ही नहीं वाला क्योंकि उनको मार्केट में एंटर करना है, पेनिट्रेट करना है, तो इसकी वजह से वो मिड लेवल या मिड हाई टाइप के थोड़े से लाएगा जो कि एट पार या फिर थोड़ा सा कंपेरेबल AMD और एनवीडिया से रहने वाला है। ये एक फर्स्ट रीज़न है कि आपको अच्छे प्राइस में दूसरे कार्ड्स भी मिल जाएंगे क्योंकि कंपटीशन में रहना है तो ऑब्वियसली बाकी लोगों को भी अच्छे अच्छे कार्ड्स अच्छे अच्छे प्राइस पे लेके आने पड़ेंगे। स्पेशली इनके जो main competitors AMD and Nvidia उनको स्टॉक अवेलेबल करना पड़ेगा और बेस्ट प्राइस पे लेके आना पड़ेगा। इसकी वजह से आपको अच्छे प्राइस जो है वो देखने को मिल सकते हैं। दूसरी एक बड़ी खबर की बात करें तो जो आप अभी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, Intel acquires lead Radeon discrete GPU architect from AMD। तो यहाँ पे ये आर्टिकल में मेंशन किया हुआ है कि रोहित वर्मा जो है वो एक लीड आर्किटेक्ट है जो कि AMD के साथ ऑलमोस्ट टेन प्लस ईयर्स से काम कर रहे थे, तो उनको जो है उन्होंने मतलब इंटेल वालों ने एक्वायर कर लिया है। तो अभी ये इंटेल के लिए काम करेंगे और जीपीयू आर्किटेक्चर में हेल्प करेंगे, मतलब जीपीयू बिल्ड करने के लिए हेल्प करेंगे जो इंटेल के आर्क सीरीज के आने वाले हैं। इसके पहले आपको अगर पता होगा तो ये आर्टिकल मैं आपको बता देता हूँ, Intel hires Apple and AMD veteran Raja Kotturi करके, ये 2017 में इंटेल ने किया था। तो इनको इन्होंने जैसे एक्वायर किया था जो कि एप्पल और AMD के चिप मैन्युफैक्चरिंग के आर्किटेक्ट थे, तो इनको पहले उन्होंने एक्वायर किया था और अभी उन्होंने रोहित वर्मा जी जो है उनको एक्वायर किया हुआ है। तो इसका मतलब यही है कि आपको एक कॉम्पिटिटिव लेवल के डिस्क्रीट ग्राफिक कार्ड इंटेल की तरफ से देखने को मिल सकता है। ये तो हो गया फर्स्ट रीजन जो जिसके वजह से आपको ग्राफिक कार्ड जो है अच्छे प्राइस में मिल सकते हैं, या फिर इंटेल भी आपका एक मसीहा बन सकता है बजट गेमर्स के लिए जो कि अभी pc build करने के लिए वेट कर रहे हैं, या फिर जिनके पास अभी एपीयू है तो वो अभी ये इंटेल के जो नए ग्राफिक कार्ड्स आएंगे मोस्टली आने वाले तीन महीने छः महीने के अंदर आपको ये ग्राफिक कार्ड मार्केट में दिखने चालू हो सकते हैं। सेकंड रीजन बात करेंगे न्यू मॉडल लॉन्चेस। तो न्यू मॉडल लॉन्चेस सबकी तरफ से होने वाले हैं। AMD भी अपने मॉडल्स लॉन्च करने वाला है जैसे RDNA 3, मतलब अभी RDNA 2 के साथ ग्राफिक कार्ड आते हैं AMD के, तो अभी वो RDNA 3 आर्किटेक्चर के साथ आने वाले हैं। एनवीडिया जो है उनके 4000 सीरीज के ग्राफिक कार्ड लेके आने वाले हैं। ऑल्सो ये कार्ड तो न्यू लॉन्चेस रहेंगे, ऑल्सो इनके प्रीवियस कार्ड जो AMD के 6000 के सीरीज के ग्राफिक कार्ड है या फिर 3000 सीरीज के एनवीडिया के ग्राफिक कार्ड है वो भी मार्केट में रहेंगे, सेकेंड हैंड मार्केट में भी रहेंगे और नए भी प्रोडक्ट्स रहेंगे काफ़ी सारे रिटेलर्स के पास में नए लॉन्चेस जैसे मैंने आपको बताया। तो दोनों अगर मार्केट में रहता है तो सेम कैटेगरी में, बजट कैटेगरी में आपको बहुत सारे वैरायटी ऑफ कार्ड्स मिल जाएंगे। जैसे मैंने आपको इंट्रो में बताया कि अगर वैरायटी रहेगी, बहुत सारे ऑप्शंस रहेंगे तो ऑब्वियसली वो डिमांड सप्लाई वाला चीज़ हो जाएगा और एक ही मॉडल पे बहुत सारा लोड नहीं आएगा। सब लोग अपने अपने नीड्स रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से जो है वो कार्ड सिलेक्ट करेंगे, इसके वजह से आपको प्राइजेस में जो है वो करेक्शन देखने को मिल सकता है। ऑल्सो और एक चीज़ है कि AMD और एनवीडिया जो है वो हमेशा का अगर आप ट्रेंड देखोगे हर साल, अभी दो साल से मैं इनको अच्छी तरह से फॉलो कर रहा हूँ। अगर आप भी फॉलो कर रहे हो तो आपको पता होगा कि जो भी ग्राफिक कार्ड्स ये लोग पहले लॉन्च करते हैं वो हाई एंड वाले ग्राफिक कार्ड लॉन्च करते हैं। जैसे आपको पता है अभी रिसेंटली एनवीडिया ने अपने बजट वाले ग्राफिक कार्ड लॉन्च किए thirty fifty, thirty fifty T I. इसके पहले उन लोगों ने कौन से लॉन्च किए थे, थर्टी एटी सीरीज के लॉन्च किए थे। तो बजट रेंज के कार्ड जो होते हैं वो लेट वो लोग लाते हैं, तो तब तक ये इंटेल है उनको एक मैन्युफैक्चरिंग के लिए बहुत सारा अच्छा टाइम भी मिल जाएगा। तो जिनका बजट अच्छा है वो लोग वो कार्ड्स की तरफ जाएंगे और बजट कार्ड्स जो है वो बजट गेमर्स के लिए अवेलेबल होने वाले हैं। अगर एनवीडिया और एएमडी की बात करें तो वो लोग पहले लॉन्च करेंगे फोर्टी नाइन्टी, या एएमडी की बात करें तो सेवेंटी नाइन हंड्रेड एक्स टी वगैरह ये टाइप के कार्ड्स वो लोग पहले लॉन्च करेंगे। तो मेरे हिसाब से ये है कि अगर आप वेट कर सकते हो, आपका काम कुछ रुका नहीं है, आप ऐसे मत बोलना कि आपने वेट करने बोल दिया और प्राइस में कुछ डिफरेंस नहीं है और मेरा ये काम रहेगा, ये नहीं होना चाहिए। अगर आपका काम रुका पड़ा है तो डेफिनेटली आप अभी pc build कर सकते हो, या ग्राफिक कार्ड अगर आप लेना चाहते हो तो कर सकते हो, या एपीयू के साथ बिल्ड कर सकते हो। पर अगर आपका काम रुका नहीं है, आप वेट कर सकते हो, आप सोच रहे हो कि छः महीने, सात महीने, आठ महीने के बाद में pc build करना है, तो डेफिनेटली आपको कुछ प्राइस करेक्शन देखने को मिल सकता है, तो आप वेट कर लेना। ये हो गया हमारा सेकंड रीज़न। अभी थर्ड रीज़न तो सबको पता ही है और मेरे को ज़्यादा कुछ इसके ऊपर बोलने की ज़रूरत नहीं है, जो कि है क्रिप्टो करेंसी पे थर्टी परसेंट जो टैक्स डाल दिया है, स्पेशली इंडियन कॉन्टेक्स्ट से बात करें तो, तो इसकी वजह से थोड़ा सा जो माइनिंग वगैरह जो है वो लो हो जाएगा। ऑब्वियसली अभी आपको पता ही है कि एनवीडिया के कार्ड्स जो भी आ रहे हैं वो एल एच आर के साथ आ रहे हैं और बहुत सारे लोगों ने एल एच आर कार्ड्स को भी क्रैक कर दिया है। पर अगर नॉर्मली बात करें, जनरली अगर आप कोई भी कार्ड लेते हो और उस पर माइनिंग करना चाहते हो, आप ज़्यादा उसमें डिटेल में नहीं जाओगे, आप सोचोगे कि एक वेबसाइट पे जाओ, एक बटन क्लिक करो और माइनिंग हो जाए। तो अगर नॉर्मली माइनिंग करने जाओगे तो आपका जो कार्ड है वो अभी एल एच आर रहेगा और उसके बाद में ये थर्टी परसेंट टैक्स भी रहेगा, तो माइनिंग के लिए भी थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाएगा। तो जो नए एंटर कर रहे हैं, पुराने तो ऑब्वियसली उनको पैसा रिकवर करना है तो वो लोग करते रहेंगे, पर नए एंटर करने के लिए थोड़ा सा इसमें रिस्ट्रिक्शन हो सकता है, क्योंकि ये यहाँ पर टैक्स, टी डी एस वगैरह बहुत सारा चीज़ इंडियन गवर्नमेंट ने इसमें डाल दिया है। ये सबसे बड़े तीन रीजंस मेरे को लगते हैं कि ग्राफिक कार्ड के प्राइजेस जो है उनमें करेक्शन आ सकता है या प्राइस ड्रॉप आपको देखने को मिल सकता है। तो होप करता हूँ आज का वीडियो जो है आपको पसंद आया होगा। आपको कुछ भी क्वेश्चन या क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली बताना। ऑल्सो अगर वीडियो पसंद आते हैं ऐसे टाइप के टेक रिलेटेड कंटेंट तो जरूर लाइक कर देना वीडियोस को, लाइक से रीच बढ़ता है तो और भी लोगों को ये रिकमेंड होगा, तो डेफिनेटली लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ में जो भी pc build करना चाहता है, जो भी टेक रिलेटेड कंटेंट में इंटरेस्ट रखता है उनके साथ शेयर कर देना, ताकि उनको भी ये इन्फॉर्मेशन मिलती रहेंगी। ऑल्सो ये जो आर्टिकल्स मैंने आपको बताए ये सारे आर्टिकल के लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ताकि आप आपका नॉलेज बढ़ाने के लिए और भी इसको डिटेल में पढ़ सकते हो। बाकी नए हो चैनल पे और अभी तक आपने फॉलो एंड सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो फटाफट से कर देना, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। आपको पता ही है फेसबुक एंड इंस्टाग्राम पे भी ये वीडियोस जाते हैं तो वहाँ पे भी फॉलो कर लेना।
और यूट्यूब पे देख रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। ऑल्सो हर वीडियो को हम लोग लाइक एम भी रखते, तो हंड्रेड लाइक्स का एम ये भी वीडियो को है, तो डेफिनेटली उसको भी कंप्लीट करवा देना। चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, बाकी मैं मिलूंगा आपको अगले और एक्साइटिंग वीडियोज़ में, तब तक के लिए साइनिंग।